Welcome back to my channel Ayurveda and informative channel. As you know मैं हूँ ममता और मैं आज आपके लिए लेकर आ गई हूँ। प्लीज़ कोरोना से बचिए। ये प्रधानमंत्री का जो भाषण था, हम सभी ने सुना है और जाना है। ये वायरस अभी इसका कोई एंटीडोज नहीं बना है। थोड़ा सी जानकारी आपको इसके माध्यम से दूँगी। कुछ मेरे पास स्टिकर आए हुए थे, मैंने उन्हें भी शेयर किया है और मेरा प्रयास रहेगा जो भी मेरा वीडियो देखे वो अपने आप को सेफ़ रखने की कोशिश कर सके और हमें सहयोग करना है। जी हाँ, अपने देश को, अपनी सरकार को, अपने लोगों को। ये जो कुछ भी वायरस है ये संक्रमित है। अगर आपको कुछ आप डिटेल देखिए, आप जो भी है, आप जो भी मेरा वीडियो देखें वो ये जान लें कि कम समय में हम ये थोड़ा सा वीडियो बनाते हैं तो उसमें हम सारी चीज़ें एक साथ नहीं बता सकते हैं आपको। कुछ आप मेरे पिक्चर में लगे हुए इस स्टिकर के द्वारा जानेंगे, कुछ मैं आपको अलग तरीके से बताने का प्रयास करूँगी। जी हाँ, जैसे कोरोना वायरस, जी हाँ, इसकी पहचान अगर आप में से किसी को हो तो आप देख रहे हैं जैसे आपको मास्क लगा के रखना है, आपको मास्क नहीं हटाना है, आपको मास्क हटा के इससे बात नहीं करनी है। दूसरी बात, आपकी अगर इसकी पहचान आप कैसे करें, जी हाँ, सबसे मेन टॉपिक तो यही है कि इसकी पहचान आप कैसे कर सकते हैं। अगर किसी की नाक बह रही है, गला है, गले में खराश है, बुखार जैसे लक्षण है, अगर उसे लगता है कि वो बीमार हो सकता है, उसे निमोनिया है, सांस लेने में दिक्कत है, कुछ मामलों में यह रोग घातक भी हो सकता है। और बुजुर्ग, जी हाँ, बुजुर्ग और ऐसे लोग जिन्हें दूसरी स्वास्थ्य समस्याएँ हैं जैसे अस्थमा, डायबिटीज़, दिल की बीमारी, उनके लिए वायरस ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकता है। को इनमें से कोई भी लक्षण दिखाई दें जैसे नाक बहना, गले का खराब होना, खांसी, बुखार या सांस लेने में दिक्कत, आप थोड़ा सा तेज़ सांस लेकर देखिए, अगर आपको सांस लेने में दिक्कत होती है तो आप तुरंत, हर वायरस कोरोना नहीं होता ये भी जान लीजिए आप, लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप डॉक्टर से कंसल्ट करें, उससे बात करें, उससे पूछें और अपना टेस्ट करवाएँ। जी हाँ, वायरस इतना घातक है, ऐसा ना हो आपकी लापरवाही आपके किसी अपने के लिए भी मुसीबत बन जाए। अगर आप किसी तरह से संक्रमित हो गए हैं तो प्लीज़ अपने परिवार को डिपेंड कीजिए, उनको बचाइए। आप तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए और जितना हो सके दूसरे से अगर आप बात कर रहे हैं तो उससे भी एक गैप बना के सुरक्षित करें, मास्क ज़रूर करें। अब दूसरा वीडियो, अगर आप गांव-गांव, घर-घर ये मास्क रेडीमेड नहीं पहुंच सकते हैं, मैं प्रयास करूंगी आप लोगों को ये बताने का, अभी मैं हो सकता है थोड़ी देर में ही दूसरा वीडियो डालूं कि आप अपने आप को किस तरह से कवर कर सकते हैं। जी हाँ, अपने घर में आप कैसे मास्क तैयार कर सकते हैं। छोटा सा है, बड़ा आसान सा तरीका है। हमारा मतलब सिर्फ इतना है कि हम सुरक्षित रहें और इस संक्रमण से बचे रहें। जी हाँ, जैसे कि आप देख रहे हैं, आपको भीड़ में नहीं जाना है, आपके लोगों के बीच में जहाँ ज़्यादा पब्लिक प्लेस हो वहाँ नहीं जाना है।
जितना ज़्यादा हो सके, जैसे कि हमारे प्रधानमंत्री ने कहा है, आप घर में रहिए। जी हाँ सुरक्षित रहिए और संक्रमण से बचे रहेंगे। जैसे कि कुछ लोग कहने हैं, अल्कोहल पीने से कोरोना का खतरा कम हो जाता है। जी नहीं, अल्कोहल पीने से खतर, कोरोना का खतरा कम नहीं होता, ये तो बिल्कुल ख़राब झूठ बात है, गलत बात है। लेकिन हाँ, आप अल्कोहल से एक सैनिटाइज़र ऐसा बना सकते हैं जिससे आप हैंड वॉश करें। अगर आपके हाथ में कोई जर्म है या अपने बॉडी पर स्प्रे करें, उसको एक स्प्रे बॉटल में डाल लें, आपकी बॉडी पर स्प्रे करें, जिससे आपके ऊपर अगर कहीं से कोई वायरस आ भी गया है तो वो ख़त्म हो जाए, वो ना बचे। जी हाँ, जो ज़रूरी ज़रूरी सावधानियाँ हैं वो हमने खतरी करनी है, इस खतरे से बचना है, हमें उनका पूरा पूरा ध्यान रखना है अपना और अपने परिवार का, अपने अड़ोस पड़ोस का, सबका ध्यान रखना है, सभी को बताएँ। और अगर आपसे किसी के लिए कुछ हेल्प हो सकती है तो आप करें। पीने से, जी हाँ, ये अल्कोहल है, ये अल्कोहल से आप सैनिटाइज़र बना सकते हैं। अगर आप पानी नहीं मिलाना चाहें, ना मिलाना चाहें, डायरेक्ट इससे आप हाथ वॉश कर सकते हैं। और हो सके तो अपने इसको स्मेल करने में कोई दिक्कत नहीं है, पीने में दिक्कत है। के संक्रमण से किसी को कुछ परेशानी होती है, किसी को कुछ, सभी को एक जैसे सिम्टम्स नहीं होते हैं। किसी किसी को जो है बुखार, गले में खराश और सूखी खांसी भी हो सकती है, मांसपेशियों में दर्द भी हो सकता है, सांस लेने में तकलीफ भी हो सकती है। इसके अलावा अगर कोई भी अन्य दिक्कत होती है तो आप अपने टेस्ट डॉक्टर से जाएं, फ्री टेस्ट होगा, आप इसका टेस्ट कराएं, अपना चेकअप करवाएं, डॉक्टर से अपने सलाह ज़रूर करें। ये मेरा वीडियो जो है समाज के लिए है, जी हाँ, हमारे अपने भाई और बहनों के लिए है। जहाँ तक डॉक्टर नहीं पहुँच सकते वहाँ तक मेरा ये वीडियो पहुँच सकता है और जन जन को जागृत कर सकता है। अगर नॉनवेज खाने वाले हैं तो मैं तो कहूँगी कि आप नॉनवेज खाना छोड़ दीजिए कुछ समय के लिए, मत खाइए इसको। अगर मांस खाते हैं तो पका कर खाएं, आधा कच्चा मांस जैसे चाइनीज़ खाते खा खा कर वो बीमार पड़े हैं, ऐसा मांस आप लोग ना खाएं। वैसे तो हमारे इंडिया में ऐसे कोई खाता नहीं है, अदर फिर भी कहीं भी अगर जो भी कोई मेरा वीडियो देख रहा हो, कहीं रहने वाला, वो भी मैं यही कहूँगी कि नॉन वेज अवॉइड करें, शाकाहारी बने, शुद्ध खाएं, शाकाहारी खाएं। वीडियो को पूरा देखें और ध्यान से सभी को शेयर करें और मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि मुझे पता लगे कि कितने लोगों ने मेरा वीडियो देखा है और कितने लोग इससे इसका लाभ उठा सके हैं। बातें जो अब सामने आ रही हैं, डायरिया भी हो सकता है। जी हाँ, अगर किसी को डायरिया है तो ये भी कोरोना से संक्रमित होने के लक्षण बताए जा रहे हैं। जी हाँ, कोरोना का वायरस जो है पूरी तरह से दुनिया पे जारी है, जिसमें भारत भी तेजी, भारत भी एक ऐसा देश बन गया है जिसमें तेज़ी से ये महामारी फैल रही है। रोकथाम के लिए कोई उपाय नहीं है। फिर भी मैं यही कहूँगी कि अपनी रोकथाम के लिए आप इतना ज़रूर करें कि इन चीज़ों को खाने से अवॉइड करें। जी हाँ, मत खाइए कच्चा मांस, मत जाइए पब्लिक प्लेस पर, हाथ धोइए, अपने हैंड वॉश कीजिए। अगर आप कुछ खा रहे हैं तो खाने से पहले अपने हाथों को सैनिटाइज़ कीजिए। अगर सैनिटाइज़र नहीं है तो मार्केट में अगर आपको और कहीं सैनिटाइज़र नहीं मिलता है तो मैं आपको बता दूँ, पतंजलि वाले सैनिटाइज़र बना चुके हैं। आप पतंजलि के किसी भी स्टोर पर जाइए, आपको सैनिटाइज़र मिल जाएगा। पतंजलि ने एक नया सैनिटाइज़र अभी फ़िलहाल में निकाला है जर्मिनल के नाम से। आप उस सैनिटाइज़र को यूज़ करके भी अपने हाथों को स्वच्छ रख सकते हैं, बच सकते हैं। वो है भी सिर्फ़ पचास रुपये का, ज़्यादा महँगा भी नहीं है। अगर आपको कहीं से बाहर से कहीं से महँगा सैनिटाइज़र मिल रहा है तो ये सब अफवाह है। आप पतंजलि के स्टोर पर जाइए, वहाँ से पचास रुपये का सैनिटाइज़र लिए। पर्पज़ है हमारा अपने बच्चों को और अपने आप को बचाना। अल्कोहल से, हैंड वॉश से अच्छे से हाथ वॉश कीजिए। कभी भी कोई भी चीज़ खाएँ तो खाने से पहले आप अपने हाथों को ज़रूर धोएँ। आप पब्लिक प्लेस में अगर जाते भी हैं तो वही साधुवाद वाला तरीका अपनाइएगा, हाथ जोड़कर नमस्कार कीजिएगा, हाथ मत मिलाइएगा। जी हाँ। आप व्हाट्सअप पर इतने सारे व्हाट्सअप पर वीडियो भी चल रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, बहुत कुछ हो रहा है, सब एक दूसरे को आगाह कर रहे हैं। लेकिन अभी फ़िलहाल मैं आपको एक बताऊँ, जर्मन के एक्सपर्ट ने जो नए लक्षण बताए हैं उसके मुताबिक कोरोना से संक्रमित लोगों के सूंघने और स्वाद को लेने की क्षमता खराब हो जाती है। जी हाँ, अगर आप टेस्ट करते हैं किसी चीज़ को तो वो भी आपका टेस्टलेस हो जाती है आपकी टंग, और आपकी सूंघने की उसमें क्षमता में फ़र्क आ जाता है। आप प्रॉपरली उस तरह से नहीं सूंघ सकते जैसे आप पहले कर पाते थे। 66 परसेंट मरीजों को में दिखा है ये असर, और एक अन्य लक्षण है डायरिया भी। जी हाँ, अब और कोरोना के 30 प्रतिशत मरीजों में डायरिया के लक्षण भी दिखाई दिए हैं। तो अगर आप में से आपके आस पड़ोस में किसी को भी अगर डायरिया है तो उससे दूर रहिए और उन्हें हॉस्पिटल जाने की सलाह दीजिए। कि वायरस से संक्रमित ज़्यादा मरीजों में अभी तक तो बुखार, इसके अलावा थकान, मांसपेशियों में दर्द और सूखी खांसी भी हो सकती है। वहीं कुछ लोगों में एक या दो दिनों के लिए उल्टी डायरिया का अनुभव भी हो सकता है। भारत में कोरोना अब तक ढाई सौ मामले सामने आ चुके हैं, इसीलिए चार लोगों की मौत भी हो चुकी है। और वही कारण है कि आप आप देख रहे हैं ये रॉन्ग है, ये राइट है। प्लीज़ फॉलो कीजिए। जो भी आपको कोई सावधानियाँ बताई जा रही हैं, आपके अपने स्वास्थ्य के लिए बताई जा रही हैं, आपके अपने फ़ायदे के लिए बताई जा रही हैं, इन्हें ज़रूर फॉलो। शहर के लोगों से तो दूरी बनाएँ ही, अगर घरों में भी आपको किसी के अंदर ये लक्षण दिखाई देते हैं तो दोनों घर के मेंबर से भी थोड़ा सा एक मीटर की दूरी से बात करें। आप उसे लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो आप उसको जल्दी इमीडिएटली डॉक्टर के पास ले जाएँ, वरना खतरा बढ़ सकता है औरों के लिए भी। है, मैं ये वीडियो शायद ना भी डालती क्योंकि और बहुत न्यूज़ पर भी आप सब जगह सुन रहे हैं, हर कोई न्यूज़ नहीं देखता, बहुत से लोग यूट्यूब देखने के शौकीन होते हैं। कोरोना वायरस का प्रकोप पूरी दुनिया में इसलिए भी ज़्यादा है कि तेज़ी से बढ़ती इस महामारी का अभी तक कोई दवा नहीं है, कोई इलाज नहीं है। लोगों को तरह तरह की सावधानियां बरतने के लिए कहा जा रहा है। इसके आम लक्षण सर्दी जुकाम से ही शुरू होते हैं। को अभी मैं ताज़ा खबर बता दूं कि जर्मनी के सार्वजनिक स्वास्थ्य एजेंसी ने चेतावनी दी है कि ये संकट दो साल तक रह सकता है। जर्मनी में कोरोना वायरस के सात हजार मामले आ चुके हैं, जबकि अब तक चवालीस मौतें हो चुकी हैं। वायरस हो चुका, उनसे पूछताछ की गई। उनसे दो तिहाई मरी लोगों को ऐसा लगा कि जैसे उनकी सूंघने की क्षमता चली गई है, उन्हें कुछ सूंघने में पता नहीं लग रहा है कि वो क्या है, और उन्हें खाने का भी पता नहीं लग रहा है, उनकी जीभ जो है।
स्वाद का पता नहीं लगा पा रही है। अब आप ये देख रहे हैं कि क्या पालतू जानवर से कोरोना फैल सकता है? इस सवाल का भी सवाल जब सब कोई सही जवाब नहीं है, इसलिए जा, पालतू जानवरों से भी आप दूरी बनाकर रखिए। सूंघने की क्षमता इस तरह खराब हो चुकी है जो इनसे वायरस से संक्रमित हैं कोरोना से, कि वो शैम्पू में, जी हाँ, शैम्पू में या खाने की चीज़ों में कोई फ़र्क ही बताना बता नहीं पा रहे हैं, कोई महसूस ही नहीं कर पा रहे हैं सूंघने के बाद। आपके पास आसपास भी कोई या आपके घर में भी किसी को जुकाम, डायरिया, बुखार, खांसी ऐसी कोई चीज़ हुई है तो आप जल्दी से जल्दी इमीडिएटली डॉक्टर के पास जाएं, उसका चेकअप कराएं, उसका ट्रीटमेंट कराएं। अभी कोई ऐसा एंटीडोज नहीं बना है जिससे पूरी तरह से इसका इलाज किया जा सके, तो प्लीज़ घर में मत रखिए। और दूसरी मरीज जो उसके पास, मरीज के पास अगर आप जाते हैं तो मास्क लगा कर जाएं। जी हाँ, आप रोज़ न्यूज़ देखते ही हैं इटली में कितनी मौतें हो चुकी हैं और किसी ने भी अपने अपने परिजनों की बॉडी लेने से भी, संस्कार करने से भी इनकार कर दिया है। जी हाँ, या आपके घर का ही कोई मेंबर क्यों ना हो, प्लीज़ उससे एक मीटर की दूरी बनाकर रखें और बिना मास्क लगाए बात ना करें। भी हाथ धोएं, आगे पीछे ऊपर नीचे से अच्छे से धोएं, घुमा फिरा कर पूरा हाथ धोएं और उसको हाथ को धोने के लिए कम से कम एक से डेढ़ मिनट तो ज़रूर लगाएं ताकि आप अच्छे से किसी भी संक्रमण को धो सकें। कोरोना वायरस के तीस फीसदी पेशेंट ऐसे हैं जो डायरिया से पीड़ित हैं। जी हाँ, आप अपने आसपास सुरक्षित रखिए, सफाई रखिए। जी हाँ, जर्मनी की तुलना में कोरोना वायरस कोरोना वायरस जो है इटली में बहुत ज़्यादा मौतें हो रही हैं। स्ट्रीट ने कहा है कि बिल्कुल भी आश्चर्य नहीं हो रहा है क्योंकि इटली में केवल बहुत गंभीर लक्षणों वाले टेस्ट ही किए जा रहे हैं। और बुजुर्ग, जी हाँ, बच्चे और बुजुर्ग बाहर ना जाएं, बाहर जाने से बचें। ये अधिकतर जो है ना बच्चों पर और बुजुर्गों पर ज़्यादा अटैक कर रहा है। सबसे बड़ी बात जो है, आप अपने खान पान में उन चीज़ों को शामिल करें कि जिनमें आपका इम्यूनिटी सिस्टम जो है मजबूत हो सके। आप अपनी प्रतिरोधक क्षमता को इतना बढ़ाएं कि आपके ऊपर छोटा मोटा अटैक हावी ना हो सके। खांसी के लक्षण, बुखार के लक्षण, जुकाम के लक्षण अगर आपको कोई भी ऐसे दिखते हैं तो आप अपने इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाएं, आप सुरक्षित रहिए, सेफ रहिए, ये ज़्यादा ज़रूरी है। इसके लिए आप, मैं इम्यूनिटी सिस्टम बढ़ाने के लिए आप अपने इम्यूनिटी सिस्टम को कैसे बढ़ाएं, इसके लिए हो सकता है मैं कोई अगला वीडियो डालूं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए मेरे वीडियो को और लाइक ज़रूर कीजिए। लाइक करने से हमें ये पता लगता है, मोटिवेशन मिलती है, कितने लोग इस चैनल को देख रहे हैं, कितने लोगों को शायद कुछ लाभ भी उठा पाएँ। शुरुआत तो चीन से हुई थी, लेकिन ये अब पूरी दुनिया में फैल चुका है। जी हाँ, प्लीज़ केयर रहिए। और ये हिंदुस्तान में आ चुका है और हम हिंदुस्तानी बहुत ज़्यादा लापरवाह हैं, इसमें कोई शक नहीं है। इसमें कोई अगर किसी को बुरा लगे तो सॉरी, बुरा मत मानना, क्योंकि हम हैं लापरवाह, हमें आदत पड़ी हुई है। लेकिन अगर कहते हैं ना पुराने ज़माने में सैनिटाइजर सैनिटाइजर नहीं होता तो गाय के उफले की राख होती थी। राख क्या हो जाती है? जलने के बाद जो है राख के सारे वैसे तत्व जो खराब तत्व होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं, वो भी साफ हो जाती है। अगर गाँव में कहीं किसी के पास सैनिटाइजर नहीं है तो वो गाय के उफले की राख से भी हाथ मांजे, साफ करे, स्वच्छ रहे। खाना खाने से पहले ध्यान रखें और अगर कहीं से आपको अल्कोहल मिल जाता है तो आप उससे हाथ को साफ वॉश करें, सैनिटाइज करें। अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, अपने परिवार को सुरक्षित रखें और देश के इस बंद को, कल संडे है, जी हाँ, भारत बंद के लिए प्रयास किए गए हैं। हमारे प्रधानमंत्री जी ने अनुरोध किया गया है तो हमें भी उनका साथ देना चाहिए, क्योंकि जितना ही हम एक दूसरे से मिलेंगे नहीं उतना ही इस संक्रमण से बचे रहेंगे। पब्लिक प्लेस में ना जाएं, हो सके तो घर में रहिए, घर में भी रहिए और घर में आपके सदस्य में भी किसी में भी अगर इस तरह के कोई लक्षण दिखाई देते हों, मैं बार बार इस चीज़ को रिपीट कर रही हूँ, अगर किसी को लक्षण दिखाई देते हों तो तुरंत से डॉक्टर से कंसल्ट करें। पहले अपने फैमिली डॉक्टर को दिखाएं, फिर बाद में उसे हॉस्पिटल लेकर जाएं, उसके टेस्ट कराएं। अगर इसके बावजूद भी उसमें कोई लक्षण दिखते हैं तो आप प्लीज़ मास्क लगाना ज़रूर ना भूलें। अगर आपको मास्क नहीं मिल रहा है तो आप आप देख रहे हैं ये सैनिटाइज कर रहे हैं अपने हाथों को, तो इसी तरह से आप भी हाथ पर सैनिटाइज करने के बाद उसे हाथों पर अप्लाई करें, ताकि अपनी हो सके तो अगर आपके पास कोई स्प्रे बॉटल हो, देखिए आप कहीं बाहर जा रहे हैं तो भी सैनिटाइज मतलब मुंह पर मास्क लगा कर जाएं, बिना मास्क ना जाएं और गैप बना कर रखिए। जी हाँ, सुरक्षित रहें, यही कोशिश है, यही सहयोग देना है हमें अपनी सरकार को। और इकट्ठे समूह में ना बैठें किसी के भी साथ, दूर बैठ कर रहें और मास्क लगा कर रखें, प्रोटेक्ट रखें अपने आप को, सेफ रहें, जी हाँ, सुरक्षित रहें, यही प्रयास है। अगर हमारे हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री इतना फोर्स कर रहे हैं, इतना फेवर कर रहे हैं, हम लोगों के लिए इतना परेशान है, तो हमें भी उनका सहयोग करना चाहिए, क्योंकि उनका कोई इसमें निजी स्वार्थ नहीं है। हमारा हमारे लिए ही है, उन्होंने जो कहा है वो हमारे लिए कहा है। अगर आप सभी यही सोचेंगे कि उन्होंने जो भी कहा है वो हमारे लिए कहा है, जी हाँ, एंटीबायोटिक और एंटीबैक्टीरियल इन्फेक्शन पे काम करती है, वायरस पे नहीं करती है। तो इसीलिए कोरोना पीड़ित कोई भी खाम खा की दवाइयाँ इकट्ठी मत कर लेना, स्टोरों पे भीड़ लगी हुई है, मैं देख रही हूँ, उतना ही सामान लो। अगर हम सुरक्षित और सेफ रहना चाहते हैं तो ज़्यादा भी मत इकट्ठा करो, ज़्यादा पुरानी चीज़ें भी आप खाकर बीमार पड़ जाएंगे, संक्रमित हो जाएंगे। इसलिए जो है ना, ज़्यादा पता चला सामान लेने गए और खुद संक्रमित होकर आ गए। जी हाँ, बच्चों में कोरोना कम फैलता है ऐसा कुछ नहीं है, भले ही बच्चों में कम फैलता है या ख़त्म होता है ऐसा कुछ नहीं है, ये किसी को भी हो सकता है। और अपने आप को सुरक्षित रखिए, सेफ रखिए। मैंने कुछ स्टिकर के द्वारा, कुछ अपने द्वारा आपको जो भी कहा है उसे प्लीज़ मानिए, केयर कीजिए, अपनी केयर कीजिए, अपनी फैमिली की केयर कीजिए और मास्क लगाइए। जी हाँ, मास्क लगाइए। किसी से भी बात करने हैं तो ये फैलता ही मुंह के द्वारा, आंखों के द्वारा फैलता है। हम बात करते हैं तो हमारे संपर्क में आता है, हमें किसी का थूक लगा हमारे ऊपर आ गया तो उसे संपर्क।